हेलो दोस्तों, मैथ्स के इस वीडियो में हम लोग mensuration चैप्टर का एक शानदार सा क्वेश्चन देखेंगे जो कि Cube and cuboid के बेसिस पे है। बट वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट आपसे यही है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करिए अगर मेरा प्रयास आपको अच्छा लगता हो तो। चलिए देखते हैं कि आज क्या प्रॉब्लम है। देखो, प्रॉब्लम यहाँ पे ये दिया गया है कि 3 cubes of each side 4 centimetre are joined end to end, find the resulting surface area of cuboid. यानी बताया गया है कि 3 क्यूब्स हैं और हर एक Cube में जो एज का जो लेंथ है वो 4 सेंटीमीटर है। तो देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे 3 Cube बना दिए हैं और हर एक एज का जो लेंथ है वो 4 सेंटीमीटर यहाँ पे मैंने दिखा दिया है। अब कहा यह गया है कि ये जो तीनों क्यूब जो हैं एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, तो इस तरीके से इन तीनों क्यूबों को हम लोग ज्वाइंट कर लेंगे। अगर मान लो हमने इनको ज्वाइंट कर लिया तो हमें जो है इस स्ट्रक्चर का हमको surface area हमें पता करना है। तो देखो, पहले जब यह अलग अलग था तो ये Cube के शेप में दिखाई दे रहा था, लेकिन जब आप इनको एक साथ कनेक्टेड कर दोगे तो ये जो स्ट्रक्चर जो होगा वो cuboid के फॉर्म में आपको दिखाई देगा। तो अब सबसे पहले आप यहाँ पे डिसाइड करो कि इसमें L क्या हो सकता है, B क्या हो सकता है और H क्या हो सकता है। तो ऑलरेडी बताया गया है कि H का लेंथ 4 है, तो मान लो ये 4, ये 4 और ये 4 लोगे तो यहाँ पे जो L की जो वैल्यू जो होगी वो 12 सेंटीमीटर हो जाएगी। उसी तरीके से अगर हम इसकी ब्रिथ के बारे में बात करें यानी चौड़ाई के बारे में, तो ये जो ब्रिथ जो होगा ये 4 सेंटीमीटर का ही रहेगा, इसको आप लिख लीजिए। और हाइट अगर हम देखा जाए तो हाइट का जो रिजल्ट जो होगा वो 4 सेंटीमीटर ही रहेगा। तो आप यहाँ आसानी से ये डिक्लेयर कर चुके कि लेंथ क्या है, ब्रिथ क्या है और हाइट क्या है। अगर हम इसका surface area निकालें, जिसको हम लोग बोलते हैं टोटल surface area, जिसको शॉर्टकट में हम लोग TSA भी लिखते हैं, तो जो TSA जो होता है उसका फार्मूला होता है 2 मल्टीप्लाई ब्रैकेट में LB plus BH plus HL। तो यहाँ पे क्या करेंगे कि पहले हम लोग यह ब्रैकेट में LB का मल्टीप्लाई कर लेंगे। तो लेंथ कितना है 12 और B है 4, तो इनका मल्टीप्लाई करोगे तो ये तो हो जाएगा 48 प्लस, अब आप B और H का मल्टीप्लाई कर लें तो यहाँ देखो B क्या है, ये 4 है, ये वाला B, और हाइट क्या है 4 है, तो 4 4 का मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो जाएगा 16 हो जाएगा। उसके बाद से आपको क्या करना है, हाइट और लेंथ का मल्टीप्लाई करना है। तो हाइट की वैल्यू कितनी है 4 है, L की वैल्यू कितनी है 12 है, इन दोनों का मल्टीप्लाई करोगे तो 48। और चूंकि जब आप एरिया निकाल लोगे ना तो एरिया का यूनिट स्क्वायर में होता है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे सेंटीमीटर लिख करके यहाँ पे स्क्वायर हम लोग लगा लेंगे। अब यहाँ पे ब्रैकेट में जो रिजल्ट है इनको आप प्लस कर लें, तो 8 and 6 14, 14 8 22, 2 carry, 4 2 6, 6 1 7, 7 4 11 हो जाएगा और ये हुआ सेंटीमीटर स्क्वायर। और यहाँ पे आप क्या करेंगे, जैसे ही ब्रैकेट खोलेंगे ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, 2 2 ज़ा 4, 2 1 ज़ा 2 एंड 2 1 ज़ा 2, यानी 224 सेंटीमीटर स्क्वायर जो होगा इस मॉडल का surface area निकल के आएगा। अगर आपको और भी वीडियोस देखनी है तो ऊपर आई बटन और वीडियो के एंड में जो मैंने वीडियो लगा के जो रखी है उसे आप ज़रूर वॉच करें। इवन आप डिस्क्रिप्शन से भी बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट के लिंक आपको विजिट कर सकते हैं। Thank you so much for watching my video.